पहली वाइरल वीडियो में साफतोर पर देखा जा सकता है कि हाथियों का जुंड मस्ती से खुले में घूमते हुए चल रहे हैं और वहीं थूड़ी दूरी पर शेरों का परिवार बैठा है लेकिन उन्हें इस बात की जरा सी भी फिक्र नहीं है कि सामने बैठे शेर उन पर ह अमला कर उनका शिकार भी कर सकते हैं पहले तो शेर आराम से उन हाथियों को देखते रहते हैं लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि हाथी बिना डरे उनके पास आते जा रहे हैं तो शेर के बच्चे काफी घगरा जाते हैं और उन्हें चिंता होने लगती है जिसके बाद श शेर कुछ ही देर में वहां से फरार हो जाते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद लोग काफी हरान हैं क्योंकि इन हातियों ने खुद डरने की बजाए उल्टा जंगल के राजा और उसके बच्चों को ही डरा दिया। दूसरी वाइरल वीडियो है एक क्यूट सी बच्ची की। इस वाइरल वीडियो में देखा जा सकता है कि एक छोटी बच्ची अपना खाना खुद ना खाकर बेजुमान जानवर यानि की कुट्टे को खिला रही है। वो अपने हाथ से बड़े ही प्यार से उसे खाना खिलाती है। और जब वो उसकी तरफ नहीं देखता तो वो उसे बड़े प्यार से खाने के लिए बूलती है। कुत्ता भी बड़े प्यार से उसके हाच से खाना खाता है वो भी बिना कोई शरारत करें इस वीडियो को देखने के बाद साफ पता चलता है कि यह दोनों ही एक दूसरे से बेहत प्यार करते हैं और एक दूसरे के बिना नहीं रहे सकते इस वाइरल वीडियो को देखने के बाद लोग इस वीडियो को अपने अधर सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर भी जम कर शेयर कर रहे हैं तीसरी वाइरल वीडियो में देखा जा सकता है कि एक बेजुबान जानवर का दोस्त सिविज लाइन के अंदर फस जाता है जैसे ही उस बेजुबान के दोस्त की नजर उस पर पड़ती है तो वो फोरण उसके पास दोर कराता है और उसकी मदद करने की हर संभव कोशिश करता है वो सिविज लाइन के धकन को खोलता है और उसे वहां से बहार निकालता है इतना ही नहीं वो उस धकन को फिर से बंद करता है ताकि और कोई इंसान या जानवर इसके अंदर ना गिरे इस वीडियो से साफ पता चलता है कि सिर्फ इंसान ही एक दूसरे की मदद नहीं करते बलकि जानवर भी एक दूसरे की मदद करते हैं और एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और साथ ही हमारे आम आदमे पेश को फॉलो करें और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें